हेलो गाइस, आज हम बात करते हैं Feezac सिरप के बारे में, जो कि एक iron और कैल्शियम टॉनिक है, Ayurvedic है प्योरली। तो इसमें कोई भी ऐसा केमिकल नहीं है जो कि एनिमल ओरिजिन से बना हुआ है। मोस्टली जो कैल्शियम प्रिपरेशंस होती है फार्मा में, उनमें जो कैल्शियम प्रिपरेशन होती है वो नॉन वेज होती है, लेकिन इसमें नॉन वेज नहीं होके सारी Ayurvedic और भस्म ही यूज की गई है। अगर हम इसकी कंपोजिशन की बात करते हैं तो इसमें Draksha एक्सट्रैक्ट है, आंवला एक्सट्रैक्ट है, पुनर्नवा एक्सट्रैक्ट है, मुलेठी एक्सट्रैक्ट है, शिलाजीत है एक्सट्रैक्ट और अश्वगंधा एक्सट्रैक्ट है, एप्पल एक्सट्रैक्ट है, Loh bhasma है, Shank Bhasam है, Guduchi एक्सट्रैक्ट है, Sonth है, Kali Mirach है और Pippali है। अगर हम इसकी Dosage की बात करते हैं तो 2 से 3 चम्मच दिन में 3 बार या जिस तरह आपको आपकी कंडीशन के हिसाब से physician रिकमेंड करता है उस हिसाब से आपको इसको लेना है। और अगर हम इसके इंडिकेशंस की बात करते हैं तो ये iron और calcium deficiency में काफ़ी उपयोगी है और ये anaemia में, डिफरेंट डिफरेंट तरह के anaemia में और जो बोन में स्ट्रेंथ कम हो जाती है कैल्शियम की वजह से, उन सब में ये बहुत ही उपयोगी सिद्ध होता है। अब थोड़ा डिटेल में हम इसके इंग्रेडिएंट को डिस्कस कर लेते हैं। पहले हम Draksha की बात करते हैं तो Draksha में बहुत अच्छी अमाउंट में iron, कॉपर, विटामिन्स और दूसरे मिनरल्स होते हैं जो हमारी बॉडी में रेड ब्लड सेल को बनाने में काफ़ी उपयोगी होते हैं और ऑक्सीजन लेवल को मेंटेन रखते हैं हमारी बॉडी में। अगर हम आंवला की बात करते हैं तो आंवला एक बहुत ही अच्छा विटामिन सी का सोर्स होता है। इसके अलावा इसमें विटामिन ई होता है, विटामिन ए होता है, iron होता है और कैल्शियम होता है। और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी बहुत अच्छी अमाउंट में मिलते हैं, जिससे ये हमारे हार्ट डिजीज में, डायबिटिक में या कैंसर से प्रिवेंशन में, उनमें बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है आंवला। अगर हम पुनर्नवा की बात करते हैं तो पुनर्नवा बहुत ही अच्छा सोर्स होता है न्यूट्रिएंट्स का। इसमें प्रोटीन होते हैं, विटामिन सी होते हैं, सोडियम, कैल्शियम, iron और बहुत सारे बायोएक्टिव कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे पुनर्नवोसाइड्स होता है, सेरेटोजेनिक एसिड होता है, यूरोसोलिक एसिड होता है, ओलियोनोलिक एसिड होता है। तो काफ़ी यूजफुल रहता है पुनर्नवा भी इस प्रिपरेशन में। अगर हम मुलट्ठी की बात करते हैं तो मुलट्ठी में विटामिन ए और ई बहुत ही अच्छे अमाउंट में मिलता है। इसके अलावा ये कैल्शियम का, iron का, मैग्नीशियम का, पोटाशियम का, सेलेनियम का, फास्फोरस का, सिलिकॉन का और जिंक का भी अच्छा सोर्स होता है। अगर हम शिलाजीत की बात करते हैं तो शिलाजीत तो हर कंडीशन में बहुत अच्छा मल्टी मिनरल, मल्टी विटामिन आप उसको मान सकते हो। 60 टू 80% है इसमें ऑर्गेनिक मैटर ही होते हैं, 20 टू 40% इसमें मिनरल्स मैटर्स होते हैं और 5% इसमें ट्रेसेज एलिमेंट्स मिलते हैं। तो 80 तरह के बायोएक्टिव कंपोनेंट्स इसमें मिलते हैं, जिसमें विटामिन्स होते हैं, अमीनो एसिड्स होते हैं और मिनरल्स में अगर हम लगाते हैं iron होता है, लिथियम होता है, मैग्नीशियम होता है, कैल्शियम होता है, कॉपर होता है, फास्फोरस, सोडियम, जिंक होता है।
तो ये बहुत सारी कंडीशन में बहुत उपयोगी होता है और iron और calcium deficiency में भी इसका बहुत अच्छा रोल होता है। अगर हम अश्वगंधा की बात करते हैं तो अश्वगंधा में iron और कैल्शियम बहुत अच्छी मात्रा में मिलता है। इसमें अप्रोक्सीमेटली 3.3 mg ऑफ iron होता है और 23 mg इसमें कैल्शियम होता है, अगर हम 100 ग्राम अश्वगंधा की बात करते हैं तो। इसके अलावा ये एक अच्छा विटामिन सी का सोर्स भी होता है। तो anaemia में और कैल्शियम से रिलेटेड जितने डिजीज होते हैं उनमें अश्वगंधा का काफ़ी अच्छा उपयोग मिलता है। एप्पल की अगर हम बात करते हैं तो एप्पल के बारे में तो हम सबको पता है कि एप्पल में iron बहुत अच्छी क्वांटिटी में मिलता है। इसमें कैल्शियम, फास्फोरस और पोटेशियम भी बहुत अच्छी अमाउंट में मिलता है। तो ये हमारे रेड ब्लड सेल को बनाने में, हमारी बोन को स्ट्रेंथ देने में, हमारे मसल्स को बनाने में और जो वेस्ट होता है हमारी बॉडी से उनको बाहर निकालने में बहुत ही उपयोगी रहता है। अगर हम Loh bhasma की बात करते हैं तो Loh bhasma पर्टिकुलरली iron deficiency और anaemia में यूज होती है और ये इजी टू डाइजेस्ट होती है क्योंकि भस्म फॉर्म में इसको बहुत लाइटली किया जाता है और इसकी वजह से ये बहुत अच्छी तरह डाइजेस्ट हो जाती है और बहुत जल्दी ये हमारे रेड ब्लड सेल्स को और हमारे खून की कमी को पूरा करती है। इसके अलावा ये वीकनेस से फाइट करने में और बॉडी को स्ट्रेंथ देने में भी मदद करती है। अगर हम Shank Bhasam की बात करते हैं तो Shank Bhasam बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाती है बॉडी में और जो कैल्शियम हमारी बॉडी को रिक्वायर होता है उसको फुलफिल करने में बहुत अच्छी मददगार साबित होती है। गुडुची की बात करते हैं तो गुडुची में प्रोटीन और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बहुत अच्छी क्वांटिटी में मिलते हैं, जैसे iron हो गया, जिंक, कॉपर, कैल्शियम, फास्फोरस और मैंगनीज। अगर हम सौंठ की बात करते हैं तो सौंठ में एक बहुत अच्छी डाइजेस्टिव प्रॉपर्टी होती है और जितने भी मिनरल्स और विटामिन्स इस प्रिपरेशन में होते हैं उनको डाइजेस्ट करने में और फूड में जो मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं उनको डाइजेशन करने में बहुत मदद करता है। अगर हम काली मिर्च की बात करते हैं तो काली मिर्च में दूसरे फूड्स के मुकाबले 94% ज़्यादा iron होता है। 100 ग्राम काली मिर्च में 121% ज़्यादा iron कंटेंट होता है जितना हमें डेली रिक्वायर्ड चाहिए होता है। और इसके अलावा ये पोटेशियम और कैल्शियम और फाइबर का भी अच्छा सोर्स होता है। अगर हम पीपली की बात करते हैं तो पीपली विटामिन्स का और मिनरल्स का बहुत अच्छा सोर्स होता है। विटामिन सी होता है, इसमें के होता है, ई होता है, ए होता है, B one, B two, B five, B six, manganese, copper, iron, calcium, phosphorus, potassium, selenium, zinc, chromium, ये सब इसमें पाए जाते हैं। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.